नमस्कार दोस्तों, Job Alert चैनल पर आप सभी का स्वागत है। सबसे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो तो कृपया करके सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन जरूर ऑन कर लीजिए। अगर आप इस चैनल पर पहले से जुड़े हुए हो तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर जरूर कीजिए, क्योंकि वीडियो शेयर करने से हो सकता है किसी को बहुत बड़ी इन्फॉर्मेशन मिल जाए, जो कि आपके लिए लेके आए हैं इंडियन कोस्ट गार्ड की तरफ से, जो कि मैंने पहले भी जब रिक्रूटमेंट आउट हुई थी उस टाइम भी आपको वीडियो बनाकर पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवाई थी। अब अप्लाई होने स्टार्ट हो चुके हैं, अब भी आपको पूरी डिटेल बता देते हैं, थोड़ी ब्रीफली में बताएंगे। बट अगर आप पहले की इंफॉर्मेशन पूरी डिटेल में चाहते हो तो चैनल पर पहले भी वीडियो देख सकते हो, ये प्रीवियस में वीडियो में सारी डिटेल्स आपको बता पता लग जाएगी। बट आप मैं अब आपको थोड़ी ब्रीफली में बताऊंगा, बहुत कम बताऊंगा। जो कि join Indian army, join Indian coast guard की पोस्टें निकली हुई हैं। Coast Guard Assistant Commandant एक दो हज़ार तेईस का बैच है जी, एक दो हज़ार तेईस के बैच की पोस्टें निकली हुई हैं। कौन कौन कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है वो भी बता देंगे। स्टार्टिंग डेट है जी अठारह फरवरी से फॉर्म ऑफ फिलअप होने स्टार्ट हो चुके हैं, यानी कि कल शाम से हुए हैं, और अट्ठाईस फरवरी शाम के पाँच बजे तक फॉर्म फिलअप होंगे। और इसमें कोई भी किसी की भी फीस नहीं है। सबसे बड़ी बात, कोई भी किसी की फीस नहीं है। पहले बात कर लेते हैं जीडी के लिए, जीडी जनरल ड्यूटी जीडी के लिए, पायलट नेविगेटर के लिए और वुमेन ने जीडी के लिए, जिन वुमेन्स ने जीडी के लिए अप्लाई करना है उनका जन्म एक सात उन्नीस सौ अठानवे से लेकर तीन छः दो हज़ार दो के बीच में हुआ होना चाहिए। अगर इससे आगे पीछे डेट ऑफ बर्थ है तो आप अप्लाई नहीं कर पाओगे, ठीक है। कमर्शियल पायलट, सीपीएल और एसएसए की जिस इसमें भी मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। बट इसमें आपका जन्म एक सात उन्नीस सौ अठानवे से लेकर तीन छः दो हज़ार चार के बीच में हुआ होना चाहिए, ठीक है। और टेक्निकल मैकेनिकल की बात करें, इसमें सिर्फ और सिर्फ मेल कैंडिडेट ही एलिजिबल हैं। इसमें एक सात उन्नीस सौ अठानवे से लेकर तीन छः दो हज़ार दो के बीच में आपका बर्थ हुआ होना चाहिए। इलेक्ट्रिक टेक्निकल इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स की मेल की पोस्टें, इसमें सिर्फ मेल एलिजिबल हैं। एक सात उन्नीस सौ अठानवे से लेकर तीन छः दो हज़ार दो के बीच में आपका बर्थ होना चाहिए, तो आप इलेक्ट्रिकल के लिए अप्लाई करोगे। टेक्निकल लो एंट्री के लिए मेल फीमेल दोनों कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। इसमें एक सात उन्नीस सौ तिरानवे से लेकर तीन तीस छः दो हज़ार दो तक आपकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए, यानी कि अट्ठाईस साल ज़्यादा से ज़्यादा और कम से कम उन्नीस साल आपकी एज इसमें मांगी हुई है। अलग अलग देख सकते हो। अगर आप जीडी के लिए पायलट या नेविगेटर के लिए या जीडी वुमेन अप्लाई करना चाहती हैं तो आपकी बैच, बैचलर डिग्री साठ परसेंट से होनी चाहिए, सभी सेमेस्टर में साठ परसेंट के प्लस मार्क्स होने चाहिए और बारहवीं में आपने मैथ और फिजिक्स होना कंपलसरी है।
कमर्शियल पायलट यानी कि C P L S S A की तरह की पोस्टें जी, इसमें बारहवीं मांगी हुई है साठ परसेंट से और आपका वैलिड कमर्शियल पायलट का लाइसेंस होना ज़रूरी है। टेक्निकल मैकेनिकल की इसमें बैचलर डिग्री ग्रेजुएशन मांगी हुई है, बीटेक बी बैचलर इंजीनियरिंग मांगी हुई है, जो कि नेवल आर्किटेक्चर में, मैकेनिकल में, मैरीन में, ऑटोमोटिव में, मेट्रो मेट्रोनिक्स में, इंडस्ट्रियल एंड प्रोडक्शन में, मेटलर्जी में, डिजाइन में या एरोनॉटिकल या एरोस्पेस में आपकी डिग्री होनी चाहिए साठ परसेंट के साथ पास आउट। बारहवीं में आपके पास मैथ फिजिक्स होना कंपलसरी है, तो ही आप इसके लिए एलिजिबल हो पाओगे। उसके बाद नेक्स्ट पोस्ट की बात कर लेते हैं तो टेक्निकल इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स की पोस्ट है जी। इसमें डिग्री इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स में होनी चाहिए, टेलीकॉम्युनि या फिर टेलीकम्युनिकेशन में, या फिर इंस्ट्रूमेंटेशन में, या फिर इंस्ट्रूमेंटेशन एंड कंट्रोल में होनी चाहिए, या आपकी इलेक्ट्रॉनिक्स में, या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन, या फिर पावर इंजीनियरिंग में या पावर इंजन इलेक्ट्रॉनिक्स में आपकी बी टेक या बी ई बैचलर डिग्री होनी कंपलसरी है, वो भी साठ मार्क्स, साठ परसेंट मार्क्स से। और बारहवीं में आपके पास मैथ और फिजिक्स हो वो कंपलसरी है। लो की बात कर लेते हैं, लो एंट्री के कैंडिडेट के लिए बैचलर डिग्री लो में होनी चाहिए और साठ परसेंट कम से कम मार्क्स आपके होने कंपलसरी है। असिस्टेंट कमांडेंट की मेल की थोड़ी सी सिर्फ असिस्टेंट कमांडेंट की जो पोस्ट है उसके रिगार्डिंग हाइट मांगी हुई है मेल की एक सौ सत्तावन, असिस्टेंट कमांडेंट फीमेल की हाइट एक सौ बावन, ठीक है जी। और पाँच सेंटीमीटर चेस्ट एक्सपेंडेबल मांगी हुई है आ, मेल की, ठीक है जी। आई साइट का आप देख सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट बात कर लेते हैं ऑफिशियली वेबसाइट की। ये ऑफिशियली वेबसाइट है जी। उसके बाद बात करें ऑफिशियली Notification की। ये ऑफिशियली Notification है जीडी एसएसए सभी के लिए मैंने ये पूरी डिटेल में आपको इंफॉर्मेशन एक एक दी है, ठीक है। ये आप पूरी पूरी चेकआउट कर सकते हो, किस किस के लिए कितनी कितनी पोस्टें हैं, कौन सी कैटेगरी के लिए कौन सी पोस्ट है, ये पहले पोस्टें चेक कीजिए, फिर ही आप फॉर्म अप्लाई कीजिएगा, ठीक है। सिलेबस के बारे में भी आपको पहले ही बता दिया है सारा प्रोसेस, बाकी आप चार नंबर पेज पर भी चेकआउट कर सकते हो। ये सारे ऑफिशियली Notification भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दिया है, ठीक है जी। अब बात करते हैं how to apply, कैसे अप्लाई करोगे। यहाँ पर आपने साइन इन पर क्लिक करना है, ये ये ऑफिशियली लिंक आपको मिल जाएगा, ठीक है। इसमें रजिस्टर टू क्रिएट अकाउंट पर क्लिक करना है, ओके। और उसके बाद यहाँ पर नेम अपना फिलअप करना है, अपना फादर नेम, अपना मदर नेम। उसके बाद नेशनैलिटी इंडियन पर क्लिक करना है, अगर इंडियन के बाहर के हो तो अदर पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर मेल पर क्लिक करना है, मेल आईडी, और अगर जेंडर में मेल हो फीमेल हो वो आपने सेलेक्ट करना है। मेल आईडी दो बार आपने कंफर्म करनी है।
उसके बाद नेक्स्ट में आपने अपना फ़ोन नंबर, ठीक है, और जनरेट ओटीपी पर जैसे ही क्लिक करोगे, एक ओटीपी आपका मेल पर जाएगा, एक ओटीपी आपका मोबाइल नंबर पर, दोनों के दोनों ओटीपी आपने वेरीफाई करवाने हैं और लास्ट ऑप्शन सबमिट का। इसी तरह जैसे आप सबमिट कर लोगे, सबमिट के बाद आपको पहले डॉक्यूमेंट वेरी अपलोडिंग मांगेगा, फोटो, सिग्नेचर, साइन और आपके सारे एक्सपीरियंस वगैरह जो भी आपको लाइसेंस वगैरह जो भी जिस जिस पोस्ट में मांगा है वो सारे के सारे जैसे आप अपलोड करोगे, लास्ट ऑप्शन आएगा फ़ी पेमेंट का, ठीक है जी। और उसमें आपको आपकी इसमें आपको बता देते हैं, इसमें कोई भी फीस नहीं है, वो उसमें आएगा आपका प्रीव्यू का। प्रीव्यू देखकर आपने अगर एडिटिंग करना चाहते हो तो ऑन स्पॉट एडिटिंग कर लीजिए, चेकआउट पूरा कह लें ब्रीफली कीजिएगा, पूरा डिटेल्ड चेकअप कीजिएगा, भी कोई कमी पेशी ना रह जाए, क्योंकि इसमें आपको करेक्शन का कोई भी टाइमिंग नहीं मिलेगा, क्योंकि दस दिन है सिर्फ अप्लाई करने के, दस दिन है जी, ठीक है जी। और ये आपके मैं जो कि मैंने आपसे वादा किया था, जैसे फॉर्म एक्टिव हो जाएगा, लिंक एक्टिव हो जाएगा, तो आपके साथ लिंक भी शेयर कर दिया जाएगा, ठीक है। ये ऑफिशियली वेबसाइट का आपको लिंक, ऑफिशियली Notification का लिंक, अप्लाई करने का लिंक, सारे लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दिए गए हैं, वहाँ से आप पिक करके अपना फॉर्म फिलअप कर सकते हो। और लास्ट डेट की बात कर लेते हैं जाते जाते, तो लास्ट डेट जी 28 फरवरी है। 28 फरवरी के शाम के 5 बजे तक आप अप्लाई कीजिएगा, ठीक है जी। जल्द से जल्द अप्लाई कीजिए क्योंकि दिन कम है, लास्ट डेज में कई बार साइट भी नहीं चलती, इसलिए मैं कहता हूँ जल्द से जल्द अगर आपने अप्लाई ही करना है तो वेट किसका, जल्द से जल्द अप्लाई कीजिए, ठीक है जी। सारे लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। अगर इसी तरह की और भी बिग अपडेट्स आप पाना चाहते हो, हमारे चैनल पर नए हो तो कृपया करके सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल Notification पर जरूर क्लिक कीजिए ताकि आपको सारी की सारी इंफॉर्मेशन सबसे पहले Notification में मिल सके। अगर इस चैनल पर पहले से जुड़े हो तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर कीजिए, हमारा सहयोग कीजिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ मंगलमय हो ऐसी हम कामना करते हैं। Thank you very much.